Social Change and Crime, Criminality and Criminals. As the topic shows that we are going to see that what is the relationship between crime, criminality and uh, social change or transformation in a society. तो वेरी सिंपल हम कह सकते हैं कि इस पूरे टॉपिक में हम कोशिश करेंगे बात करने की कि किस तरह किसी भी मुआशरे में जो तब्दीली आती है उसका क्राइम के साथ और जो Criminality है यानी रुझान जो मनफी रुझान है, जो जराइम की तरफ रुझान है लोगों का, और जो ख़ास तौर पे जराइम में फंसे हुए इन्वॉल्व जो अफराद हैं उनका जिनको एस्टेब्लिश्ड ऑफेंडर करार दिया जाता है उसका क्या ताल्लुक है। तो सबसे पहले हम डिविएंस को डिफाइन करेंगे कि डिविएंस क्या है। तो डिविएंस बुनियादी तौर पे वो रिकॉग्नाइज्ड किस्म की वायलेशन है जो एस्टेब्लिश्ड सोशल और कल्चरल पैटर्न की वायलेशन होती है। यानी जब नॉर्म्स यानी किसी भी कम्युनिटी की जो इकदार हैं वो सकाफती हों, मजहबी हों, वो इलाकाई हों, जब उन रवायात को, उन इकदार को, अतवार को वायलेट कोई उनका फर्द करता है, कोई इंडिविजुअल करता है, तो वहां पे उसके नतीजे में उसको सोशली डिविएट या डिविएंट कहा जाता है या डिविएंट बिहेवियर का नाम दिया जाता है। तो ये लॉ की वायलेशन नहीं होती बल्कि सोशल नॉर्म्स की वायलेशन होती है। अब इसी का डिफरेंस हम क्राइम से चेक करते हैं। तो क्राइम बुनियादी तौर पे ऐसा ह्यूमन एक्ट है जो कि कोडिफाइड क्रिमिनल लॉ की वायलेशन कर रहा है। यानी वो एक्ट, वो कोई सोशल वैल्यू जिसको एक कोडिफाइड लॉ के जरिए बाकायदा कानून करार दिया गया हो और लोग उसकी को अपोज करें, वायलेट करें, तो वो क्राइम बनेगा। और क्राइम की सजा हमेशा हुकूमत के पास इख्तियार होता है थ्रू क्रिमिनल जस्टिस प्रोसेस। और जो डिविएंट कोई हो, अगर डिविएंट का, तो उसकी जो सजा है वो सोशल सैंक्शंस के जरिए कम्युनिटी या ग्रुप, या जिस तरह पाकिस्तान में वो कोई पंजाब के हवाले से पंचायत सिस्टम है या पख्तूनख्वा जो प्रोविंस है उसमें जरगे का सिस्टम है, तो वो सोशल सैंक्शन के जरिए उसकी सजा होती है। सो क्राइम की अब हम टाइप्स की बात करेंगे क्योंकि बहुत सारे क्राइम की टाइप्स हैं। यानी क्राइम जो है वो पनिशेबल बाय डेथ भी है, इवन डेथ पेनल्टी भी बहुत सारे ममालिक में है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, कि वहां पे अगर मर्डर है और जो पीपीसी 302 के तहत अगर एस्टेब्लिश हो जाए तो जो जजेस हैं उनके पास इख्तियारात हैं हैंग टू डेथ का। उसके साथ इम्प्रिजनमेंट है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट है, दो साल इम्प्रिजनमेंट, दस साल, तो वो माइनर ऑफेंस और मेजर ऑफेंस पे डिपेंड करता है कि वो फेलोनी में आ रहा है या मिस डिमीनर में आ रहा है, यानी माइनर ऑफेंस है या मेजर ऑफेंस है। तो अगर हम टाइप्स की क्राइम की बात करें कि मर्डर सबसे ज्यादा जो बड़ा क्राइम समझा जाता है और हिस्टोरिकली भी सबसे बड़ा जो क्राइम है वो मर्डर है, यानी किलिंग ऑफ ह्यूमन। फिर उसके बाद रेप है जो इलीगल विदाउट दी जो अगर हम बात करें कि जबरदस्ती किसी के साथ वो सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करना, रॉबरी है, डेकॉइटी है, और जिसको आप थेफ्ट है, बर्गलरी है, वो इसमें आती है, फिर एक्सटॉर्शन है, फिर ह्यूमन ट्रैफिकिंग है। तो इस तरह के बेशुमार और भी क्राइम है। अगर पाकिस्तान पीनल कोड को आप देखें तो 500 से ज्यादा वहां पे आपको दफात नजर आती हैं जिसमें डिफरेंट जो क्राइम है उनको क्राइम की लिस्ट और फिर उनकी सजाएं और फिर उनकी वहां पे जो तफसीलात वो आपको पाकिस्तान पीनल कोड में आसानी से मिल सकती हैं, पीपीसी में। तो अब हम बात करते हैं Criminality क्या है। तो क्राइम की हमने डेफिनेशन की, डिवियंस की, तो Criminality बेसिकली ये एक साइकोलॉजिकली काइंड ऑफ सिचुएशन है जिसको कह लें टेंडेंसी है, प्रोक्लिविटी है टुवर्ड कमिटिंग क्राइम। तो ये रुझान को आप कह लें कि एक जराइम की तरफ, यानी प्रो क्रिमिनल एटीट्यूड कह लें इसको, यानी क्राइम की तरफ उसका रुझान होना, क्राइम करने की तरफ उसका माइंडसेट इस तरह का होना। और क्रिमिनल हम सिर्फ उस शख्स को या फर्द को करार दे सकते हैं जिसको किसी कोर्ट ऑफ लॉ ने बाकायदा सजा सुनाई हो, और वो जो सजा है वो सजा एक दिन की भी हो सकती है, एक घंटे की भी हो सकती है, और वो लाइफ इम्प्रिजनमेंट से लेके वो डेथ पेनल्टी तक भी हो सकती है। उसको हम सिर्फ जो कोर्ट ऑफ लॉ में कन्विक्ट हो हम उसको क्रिमिनल कहेंगे। अब हम बात करते हैं कि ओवरऑल जो Criminality है उसके और क्राइम के जो कॉन्सिक्वेंसेस सोसाइटी के साथ इस, इसको जरा लिंक करें कि यहाँ पे सोशल इनइक्वालिटी ज्यादा होती है किसी भी माशरे के अंदर, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, फाइनेंशियल इनइक्वालिटी, तो वहां वहां पे क्राइम के चांसेस और डिविएंट बिहेवियर के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि हैव और हैव नॉट्स, यानी अगर मार्क्स को देखें, क्लास कॉन्फ्लिक्ट की अगर बात करें, ये प्रोलिटेरिएट और कैपिटलिस्ट की बात करें, तो फिर हमें नजर आता है कि वहां पे इनइक्वालिटी ज्यादा है, और जिन माशरों में इनइक्वालिटी बढ़ती जा रही है उसमें क्राइम का रेट भी बढ़ रहा है, और जिन माशरों ने जो वेलफेयर स्टेट कहलाती हैं वहां पे कोशिश की जाती है इस डिस्पैरिटी को, इनइक्वालिटी को लोगों को कम किया जाए ताकि सोशल ऑर्डर जो है वो बरकरार रहे।
एक दूसरा पर्सपेक्टिव है सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन का। ये डरखाइम का सोशियोलॉजी के तालिब इल्म जानते हैं, वो डरखाइम का पर्सपेक्टिव है। वो कहता है जब सोशल इंस्टीट्यूशन पूरी तरह आपस में रोल अदा नहीं कर रहे होते, वहां पे कोई प्रॉब्लम है तो फिर नतीजतन डिवियंस होगी, लोग सुसाइड की तरफ जाएंगे। फिर इनजस्टिस, नाइंसाफी होगी ऑल ओवर द वर्ल्ड जहां पे भी, उसके नतीजे में। फिर आखिरी last but not the least, that is some time आपकी जो क्राइम बढ़ने की वजह इंटरनेशनल, नेशनल और रीजनल माइग्रेशन भी होती हैं। अर्बन सिटीज में पॉपुलेशन ज्यादा बढ़ती है माइग्रेशन की वजह से, जिसके नतीजे में जो क्राइम और Criminality का रुझान में इजाफा होने का वो बायस बनती है।